हेलो एवरीवन, मेरे प्यारे प्यारे बच्चे कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, क्योंकि मैं आपको पढ़ा रही हूँ अभी ज्योमेट्री। और जब जब हम ज्योमेट्री पढ़ते हैं तो बहुत इंटरेस्ट आता है, बहुत मज़ा आता है। और जैसे जैसे ज्योमेट्री पढ़ने में मज़ा आता है वैसे वैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं। सो, आप लोग भी मेरे साथ ज्योमेट्री पढ़ रहे हो? चलो आज फिर से मैं लेकर आ गई हूँ चैप्टर नंबर फोर की एक्सरसाइज 4.3। तो आप लोगों ने मेरी चैप्टर नंबर फोर की एक्सरसाइज 4.1 एंड 4.2 देखी है? अगर नहीं देखी तो कोई बात नहीं, आप अभी जाके मेरे प्रीवियस वीडियो चेक कीजिए और देखिए कि मैंने कैसे पढ़ाया है। तो आज मैं फिर से लेकर आ गई हूँ आपके सामने ज्योमेट्री। आपको याद है मैंने फोर पॉइंट वन में बताया था कि ज्योमेट्री कहाँ से आई है, ज्योमेट्री वर्ड कहाँ से आया है। तो ये सारी की सारी जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है ये भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ बीच बीच में। तो आप लोग मेरे वीडियोस देखिए, आपको ज़रूर समझ में आएगा कि मैम क्या चीज़ कहाँ से पढ़ा रही हैं। तो अभी मैं लेकर आई हूँ आपके लिए NCERT की series chapter number four class six maths, ठीक है। So I am your teacher, I am your maths teacher, my name is Bharti. तो चलिए फटाफट से हम स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे ज्योमेट्री में 4.3 एक्सरसाइज में एंगल्स। अब ये एंगल्स क्या होते हैं? एंगल्स होते हैं आपके घर में भी होते हैं, आपने देखे हैं एंगल्स कहाँ होते हैं? आपको कुछ नहीं करना है, आप अपने घर के एक कोने में जाके खड़े हो जाइए, जहाँ से एक वॉल ऐसी होगी, एक वॉल ऐसी और एक ऐसी, जहाँ पे दोनों वॉल आके ऐसे टकराई होंगी, ठीक है। तो जो बीच का जो एरिया है, जो बीच का जो पोर्शन है, वहाँ पे एक ऐसी स्टैंडिंग लाइन और दो स्लीपिंग लाइन जा रही होगी, एक इस तरफ और एक इस तरफ, ठीक है। तो वो जो कॉर्नर है, उस कॉर्नर की जो लाइंस है वो वहाँ पे जो बनता है वो होता है एंगल। चलिए मैं आपको बोर्ड में समझाती हूँ कि एंगल्स कैसे होते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे, चलिए तो मैं आपको बताती हूँ एंगल्स क्या होते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास एक ये बॉक्स है। अब with the help of this box मैं आपको समझाऊंगी कि एंगल्स क्या होते हैं, ठीक है। देखिए एंगल्स हमेशा कॉर्नर की वजह से फॉर्म होते हैं। जब भी कोई कॉर्नर होता है वहां पर एंगल्स फॉर्म होते हैं। लाइकवाइज सपोज मेरे पास एक कॉर्नर है, जैसे मैंने आपको बताया कि आपके घर का कोई कॉर्नर हो, उसी तरह से अगर आपके पास एक कोई कॉर्नर है तो यहाँ पे हमारा एंगल फॉर्म होगा। That means एक ये रे होगी और दूसरी ये रे होगी, और ये दोनों रे मिला के इनके बीच में कोई वर्टेक्स होगा। मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि वर्टेक्स क्या होता है, ठीक है। तो ये जो वर्टेक्स होगा, ये जो एंड पॉइंट होगा जहाँ पे ये दोनों रे आके मिल रही हैं, तो यहाँ पे मैं इसको ऐसे कर्व बना दूंगी, ये होता है आपका एंगल्स, ठीक है, this is called angle. Now अब देखो यहाँ पर एक हमने बॉक्स लिया है, ठीक है, ये एक बॉक्स है। अब ये बॉक्स दिखने में कैसा है, जैसे सपोज ये एक बॉक्स है और उसके ऊपर ये एक लिड टाइप की है, ठीक है, लिड समझते हैं ना आप, जैसे किसी भी चीज का ढक्कन होता है, ठीक है, तो ऐसी आपकी लिड है। तो ये एक बॉक्स है और ये A R Q P is like a lid. अब यहाँ पे जो हमारी ए डी है, ये जो लाइन ए डी है और लाइन ए पी है, तो आप इसको ध्यान से देखिए कि लिड हमारी जो थोड़ी सी उठी हुई है, ठीक है, जो हमारी लिड थोड़ी सी उठी हुई है, तो यहाँ पे जो ए डी है, ठीक है, ये एक, अ, ए डी एक रे हो गई और ए पी इमेजिन कीजिए ये भी एक रे हो गई, ठीक है, ए डी और ए पी एक रे बना रही है। अब ए डी और ए पी जहाँ पे जाके, जहाँ से स्टार्ट हो रही है, मतलब ये एक एज है हमारा ए पॉइंट, यहाँ से ये स्टार्ट हो रही है, तो जहाँ से ये रे निकल रही है, हम इसको साइड भी बोल सकते हैं एडी और एपी को, है ना। तो एडी जहाँ से निकल रही है और एपी जहाँ से निकल रही है, इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो ए है। तो यहाँ पे ये एक एंगल फॉर्म कर रही है, क्या कर रही है, एक एंगल फॉर्म कर रही है। तो देखो ये इस बॉक्स का ये कॉर्नर वाला पार्ट हो गया। मैंने बताया था एंगल हमेशा कहाँ से फॉर्म होते हैं, कॉर्नर से फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एपी और एडी का एक इनिशियल पॉइंट हो गया हमारा ए, ए, हम इसको बोलेंगे एपी एक हमारी रे हो गई एंड एडी जो है ये हमारी एक रे हो गई, ठीक है। तो ये जो दोनों रे हैं इनका जो इनिशियल पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट कौन सा हो गया हमारा ए, ठीक है। अब ये इनिशियल पॉइंट हो गया। अब यहाँ पे ये जो दो रे हैं, तो टू रेज, ये जो टू रेज हैं are said to form an angle, ठीक है। ये दोनों रे मिलके एक एंगल बना रही है, ठीक है। आगे आपको समझ में, an angle is made up of two rays starting from a common initial point, ठीक है। एक जो एंगल है वो कैसे बना होता है, दो रेज से बना होता है, और स्टार्टिंग कहाँ से होती है उसकी, एक इनिशियल कॉमन पॉइंट से होती है, एक इन दोनों के लिए कॉमन है, ठीक है। The two rays forming the angle are called the arms और साइड। अब ये जो दो रे हैं, मतलब एक आपकी रे ये वाली हो गई एपी एंड एक रे आपकी ये वाली हो गई एडी, ठीक है। तो आपके ये जो दो रे हैं, एक एपी और एक एडी, ये जो दोनों रे हैं उसमें जो एपी है ये आपका आर्म भी, इसको हम आर्म्स भी कह सकते हैं या फिर साइड्स भी कह सकते हैं, ठीक है।
एंगल की आर्म्स भी हो सकती हैं ये, या फिर साइड्स भी हो सकती हैं। और जो इनिशियल पॉइंट है इसको हम बोलेंगे वर्टेक्स। क्या होगा ये? वर्टेक्स। मैंने लास्ट क्लास में बताया है कि साइड्स क्या होती हैं, वर्टेक्स क्या होते हैं, ठीक है, और एडजेसेंट साइड क्या होती है, एडजेसेंट वर्टेक्स क्या होती है, ये मैंने लास्ट क्लास में बताया है फोर पॉइंट टू की क्लास में। अगर आपको बहुत अच्छे से डीप में समझना है तो आप मेरी फोर पॉइंट टू वाली एक्सरसाइज देख लीजिए, ठीक है। सो, ये होता है हमारा एंगल। क्या होता है? Angle is made up of two rays, ठीक है, फ्रॉम कॉमन स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। Now this is an angle formed by rays OP and OQ. अब यहाँ पे एक डायग्राम है हमारे पास, एक फिगर है, ठीक है। अब इस फिगर में ये O एक कॉमन पॉइंट हो गया और P एक रे होगी और एक Q एक रे हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे OP and OQ क्या हो गया, हमारा एंगल बना रहा है, ठीक है। ये जो OP है हमारा और OQ है, ये क्या कर रहा है, हमारा एक एंगल बना रहा है, ठीक है। In figure to show this we use a small curve at the vertex. अब हमने इसमें एंगल को शो करने के लिए क्या किया है, एक स्मॉल सा कर्व बना लिया है जिस जो कि वर्टेक्स के पास है, ठीक है। और वर्टेक्स हमारी क्या है, O, तो O is O is the vertex. What are the sides? अब इसमें साइड्स क्या क्या होंगे, तो एक हो जाएगा OP और एक हो जाएगा OQ। Sides भी बोल सकते हैं इसको या फिर हम आर्म्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। Are they not OP and OQ? No, ये साइड हैं, ठीक है। We denote this by angle POQ। अब इस तरह से जब भी हमारे पास सपोज ये PQ और R है, ठीक है, ये रेज हैं दो, P और R, तो इस तरीके का जब भी हमारा एंगल का प्रेजेंटेशन होगा तो हम एंगल को लिखेंगे कैसे, कैसे डिनोट करेंगे, जो भी हमारा सेंटर में होगा, मतलब जो इनिशियल पॉइंट होगा वो हमेशा बीच में आएगा और यहाँ पे आएगा P और यहाँ आएगा R, ठीक है। तो हम कैसे इसको रिप्रेजेंट करेंगे, एंगल PQR। अब इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एंगल POQ। ये हमारा हमेशा एंगल को रिप्रेजेंट करने का तरीका होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको मैम क्या समझा रही है? So moving on next, what is the name of angle? अब एंगल का नेम क्या होगा, शैल वी से एंगल P। अब यहाँ पे ये जो फिगर है, इस फिगर में एंगल का नाम क्या होगा, सिर्फ एंगल P नहीं, अभी मैंने बताया था एंगल का नाम क्या होगा, एंगल ए पी बी भी बोल सकते हैं इसे, एंगल बी पी ए भी बोल सकते हैं, बी पी सी भी बोल सकते हैं, सी पी बी भी बोल सकते हैं, ए पी सी बी। अब अपन देखते हैं But then which one do we mean, हमारा मतलब क्या होगा by angle P, what do we mean? अगर हम एंगल पी बोलते हैं तो इसका मतलब क्या होगा ये हम समझ नहीं पाएँगे, ठीक है। तो इसको और अच्छे से समझने के लिए हमें, हमने इसको नाम दे दिया है। तो क्या नाम होंगे? Is naming an angle by vertex helpful है। सिर्फ वर्टेक्स से अगर हम बोल दें कि हाँ ये एंगल पी है, या पीछे वाले में हम कह सकते थे लास्ट फिगर में कि एंगल ओ है, एंगल क्यू है, तो ऐसा नहीं बोलना है। एंगल को बोलने का तरीका होता है, क्या होता है, या तो हम एंगल को बोलेंगे कि एंगल ए पी बी, ये देखो एंगल ए पी बी, या फिर हम क्या बोल सकते हैं angle C P B, C P B, या फिर हम कह सकते हैं एंगल ए पी सी। मैंने आपको क्या बताया था, जो हमारी वर्टेक्स होती है, कॉमन पॉइंट होता है, वो अल्फाबेट हमारा सेंटर में आता है, बीच में आता है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। नोट दैट, अब ये एक इंपॉर्टेंट नोट है, ठीक है। Note that in specifying the angle, जब हम एंगल को स्पेसिफाई कर रहे हो तो जो हमारी वर्टेक्स होती है is always written as in the middle letter, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया। क्या बताया मैम ने कि जो भी हमारी वर्टेक्स होती है वो लेटर हमारा हमेशा मिडल में आता है जब भी हम एंगल को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। सपोज मेरे पास यहाँ पर है एस और आर, अब ये मेरा एक एंगल है, ठीक है, तो मैं इसको कैसे रिप्रेजेंट करूँगी, कैसे लिखूँगी, तो ये हो जाएगा मेरा एंगल एस ओ आर, ठीक है, या फिर मैं इसको लिख सकती हूँ आर ओ एस। ये आपको ध्यान रखना है कि एंगल को आपको कैसे रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। Moving on next, do this. अब ये हमने यहाँ पे एक हमारे पास कुछ ऐसे डायग्राम्स शो हो रहे हैं, उसको हमें देखना है कि स्टेप बाय स्टेप हमें यहाँ पे क्या करना है। टेक एनी एंगल से एंगल ए बी सी, यहाँ पर एक एंगल लिया है angle A B C, A C इसके ए और सी इसके साइड्स भी हो सकते हैं, और क्या हो सकते हैं इसके आर्म्स भी हो सकते हैं, और हम इनको क्या कह सकते हैं रेज, ठीक है। तो ये एक हमारी रे भी हो गई। नाउ ये हमारा क्या हो गया, बी वर्टेक्स हो गया। अगर इसको मुझे राइट इट डाउन करना है तो मैं क्या करूँगी, एंगल ए बी और सी, ठीक है, एंगल ए बी सी हो जाएगा, या इसको मैं उल्टा भी लिख सकती हूँ सी ए बी, ठीक है। अब हमें क्या बोल रहा है कि shade the portion of the paper bordering, uh, bordering B A and where B C lies. हमको क्या करना है, इस पेपर को क्या करना है, शेड करना है। देखो यहाँ पे पूरा शेड किया हुआ है, दिख रहा है आपको, पूरा शेडेड है। अब इसमें क्या करना है हमको, जो हमारा बी ए है पेपर में, जो हमारा बी ए है बॉर्डर लाइन, उसके अंदर आना चाहिए, पूरा लाइज पूरा अंदर होना चाहिए, उसके बाहर नहीं आना चाहिए। तो ये हमारी बॉर्डर लाइन होगी बी ए। अब इसके अंदर पूरा शेडेड रीजन होना चाहिए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट में कह रहा है now shade in different colour the portion of the paper bordering B C.
And where B A lies. अब हमने क्या किया, पहले हमने क्या किया था कि हमारा जैसे ये दिया हुआ था, ये बी था हमारा, ये सी और ये ए। तो पहले हमने जो शेड किया, देखो मैं आपको शेड करके बताती हूँ कुछ दूसरे कलर से, ठीक है। देखो पहले मैंने इसको शेड किया, ऐसे शेड किया, ये मतलब मेरा बी ए से बाहर नहीं जाना चाहिए, इस तरीके से कुछ मैंने इसको शेड किया, ठीक है। अब दूसरा शेड इसको हमने कैसे किया है, <coughs> सॉरी, दूसरा शेड हमको ऐसे करना है कि बीसी से बाहर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो अब बीसी से बाहर कैसे नहीं जाएगा, तो ये हमने दूसरा शेड कर दिया जो कि बीसी से बाहर नहीं जाएगा, मतलब सिर्फ इस यहीं तक करना है। अब हम क्या देखेंगे कि हमने जब पूरा रीजन शेड किया तो हमें ये देखना है इंटीरियर पार्ट जो बचेगा, मतलब जो कॉमन पार्ट बचेगा, द पोर्शन, एक मिनट मैं आपको पहले बता देती हूँ, the portion common to both shading is called the interior of angle ABC. तो इंटीरियर क्या बचेगा मेरा, तो मैं जो, अ, बाहर का जो पोर्शन है उसको मैं क्या कर दूं, रब कर दूं, ठीक है। ये देखो मैंने इसको रब कर दिया और सिमिलरली मैं इसको ऊपर भी रब करती हूँ। अब मैं इसको एक बार ब्लैक पेन से डार्क कर देती हूँ, ठीक है। देखिए मैं इसको थोड़ा सा ब्लैक पेन से डार्क कर देती हूँ रीजन को हमारे। ये हो गया और ये हो गया। क्या नोटिस कर रहे हैं अब यहाँ पे आप लोग, बताइए मुझे, आपने यहाँ पे क्या नोटिस किया कि जो हमारा इंटीरियर पार्ट है एंगल ए बी सी का, उसको हमने शेड कर दिया, ठीक है। ये यहाँ पे भी हो रहा है, देखिए यहाँ पे भी क्या हो रहा है, the, uh, interior is not restricted area, it extends definitely since the two side extend indefinitely. अगर दो साइड्स बढ़ते जाएंगे, जैसे सपोज ये साइड और ऊपर चला गया ऐसे बढ़ते बढ़ते, और ये साइड भी इस तरफ आ गया बढ़ते, तो हमारा जो इंटीरियर होगा वो एक्सटेंड होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है। जो भी हमारा इंटीरियर या तो ऐसा होगा या और बड़ा हो जाएगा या और बड़ा हो जाएगा। दैट मीन्स जैसे जैसे हम इसको एक्सटेंड करेंगे वैसे वैसे हमारा जो इंटीरियर एंगल होगा, अंदर का जो पोर्शन होगा, वो पूरा का पूरा क्या होगा, बढ़ता जाएगा जैसे जैसे हम इसका साइज बढ़ाएंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? In this diagram X is in the interior of angle. इस डायग्राम में एक्स हमारा क्या है, एंगल के इंटीरियर में है, and Z is not in interior. Z कहाँ है, एक्सटीरियर, बाहर है एंगल के, तो इसको हम क्या बोलेंगे, exterior. But in the exterior of the angle, Z interior नहीं है, एक्सटीरियर है। And S is on the angle P Q R. अब जो एस है वो कहाँ पर है, एंगल पी क्यू आर पे लाई कर रहा है, ठीक है। Thus the angle also has three parts associated with it. Angle के भी तीन पार्ट्स हो सकते हैं, एक इंटीरियर हो सकता है, एक एक्सटीरियर हो सकता है और एक लाई होता है जो एंगल पे लाई कर रहा है, ठीक है। इससे हमको ये चीज क्लियर हो गई कि एंगल के भी तीन पार्ट्स हो सकते हैं, हम इमेजिन कर सकते हैं, एक इंटीरियर पार्ट हो जाएगा, एक एक्सटीरियर पार्ट हो जाएगा और एक जो एंगल पे लाई कर रहा है। गॉट माय पॉइंट? समझ में आ रहा है आप लोगों को? आप लोगों को अच्छे समझ में आ रहा है ना? अगर कुछ भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट कीजिएगा। चलो मूविंग ऑन, एक्सरसाइज 4.3। अब आज हम यहाँ पे एक्सरसाइज 4.3 स्टार्ट करेंगे। तो मेरी जो एक्सरसाइज 4.3 है उसमें जो मेरा वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है वो है name the angles in the given figure. अब ये जो गिवन फिगर है इसमें मुझे एंगल्स को नेम देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमको पहले ये डिसाइड करना है, हमारे जो फिगर है उसमें हमें ये डिसाइड करना है कि हम एंगल किसको बना रहे हैं, ठीक है। तो सपोज यहाँ पे अगर मैं इसको एंगल कंसीडर करती हूँ, अगर मैं इसको एंगल कंसीडर करूंगी तो मेरा जो वेरी फर्स्ट एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, एंगल ए, और मैं कह सकती हूँ एंगल डी ए बी, ठीक है। और, और क्या हो सकता है, एंगल बी ए डी, ठीक है। अब नेक्स्ट और कौन सा एंगल हो सकता है, अगर सपोज मैंने डी को एंगल बना दिया तो इस केस में मेरा एंगल क्या क्या हो जाएगा। सबसे पहले हम एंगल डी ही ले लेते हैं, फिर हो जाएगा नेक्स्ट हमारा ए डी सी, फिर नेक्स्ट हो जाएगा हमारा सी डी ए। अब अगर मैं इसको एंगल कंसीडर करती हूँ तो इस केस में मेरा एंगल क्या होगा, एंगल सी, और क्या क्या हो सकता है, D C, D C B, और हो जाएगा एंगल बी सी डी, ठीक है। अगर मेरा ये एंगल हो गया तो इस केस में मेरा एंगल क्या होगा, एंगल बी, और क्या हो जाएंगे एंगल्स रेस के साथ, सी बी ए, ठीक है, गॉट माय पॉइंट। और नेक्स्ट हो जाएगा A B C, got my point. कैसे हो जाएंगे, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। तो देखिए कितने सारे तरीके होते हैं इनको लिखने के, है ना। अभी आप पर डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरीके से लेते हैं और कैसे राइट इट डाउन करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे ये एक हमारे पास क्लोज्ड फिगर है। मैंने आपको बताया था कि इस तरीके के फिगर को हम क्या बोलते हैं, बताइए बताइए। ये एक क्लोज्ड फिगर है और क्या बोलते हैं हम इसको, हम्म, polygon. तो देखो इस क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है कि in the given diagram name the points. हमको क्या करना है, इस गिवन डायग्राम में जो भी हमारे पॉइंट्स गिवन है वो हमें बताने हैं, ठीक है। तो इस डायग्राम में तो इस डायग्राम में हमको देखना है कि हमारे पास डायग्राम में कितने पॉइंट्स गिवन है, ठीक है। और ये जो पॉइंट्स हमारे पास गिवन है इस डायग्राम में, ये हमको बताना है कि कौन-कौन से पॉइंट कहाँ-कहाँ पे लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो हम पहले, सबसे पहले हम फिगर को देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक फिगर है जिसका जो वर्टेक्स है वो ओ है या कॉमन पॉइंट या इनिशियल पॉइंट भी हम इसको बोल सकते हैं। तो एंगल एफ ओ डी ये हमारा एक कॉमन पॉइंट है, ठीक है। अब हमारे पास इसमें और भी बहुत सारे पॉइंट्स दिए जैसे A B C D E F, ये हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स दिए हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन में वेरी फर्स्ट क्वेश्चन में पूछता है कि in the interior of angle D O E, मतलब यहाँ पे हमारे पास एंगल डी ओ ई कौन सा है, डी ओ ई। अब डी ओ ई के इंटीरियर में कौन सा पॉइंट आ रहा है, तो ये वाला पॉइंट आ रहा है डी ओ ई के इंटीरियर में, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, पॉइंट ए हमारा वेरी फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा। क्या होगा कि हमारा जो पॉइंट ए है, या फिर इसको हम लिखेंगे point A is lies interior, ठीक है, इंटीरियर ऑफ डी ओ ई, ठीक है। फिर सेकंड क्वेश्चन में हमसे बोल रहा है कि in the exterior of E O F, अब ई ओ एफ कहाँ पर है, तो ई ए है, ओ ए है, एफ ई है, ठीक है। अब ई ओ एफ के एक्सटीरियर में कौन सा पॉइंट आ रहा है, तो ई ओ एफ के एक्सटीरियर में आ रहा है हमारे पास point C, point C in the exterior, exterior of angle E O F. Got my point? अब सी क्वेश्चन में पूछ रहा है ऑन ई ओ एफ, अब ई ओ एफ में कौन सा पॉइंट आ रहा है, तो point B, point B is on E O F, ठीक है। सो इस तरीके से आपको इसका सॉल्यूशन निकालना है, आपको बताना है कि कौन-कौन से पॉइंट कहाँ-कहाँ लाई कर रहे हैं, कौन सा इंटीरियर में है, कौन सा एक्सटीरियर में है, ठीक है, और कौन सा, अ, उसी में है, मतलब उसी एंगल की जो रे है उसमें कौन सा पॉइंट लाई कर रहा है। That means हम कह सकते हैं कि उसकी आर्म में, जैसे ये बी पॉइंट जो है हमारा ये उसी में लाई कर रहा है, ठीक है, सेम एंगल में। तो moving on next question, that is question number थ्री। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे कह रहा है कि draw rough diagram of two angles such that they have one point in common. हमको एक ऐसा रफ डायग्राम बनाना है जिसमें एक पॉइंट हमारा जो हो वो कॉमन। तो इसका जो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें हमको बनाना है एक पॉइंट है जो कॉमन है। तो पहला पॉइंट हमारा कौन सा कॉमन है, तो हम पहले इसको ड्रॉ करते हैं। अब जैसे ये हो गया हमारा ओ, ये हो गया ए, ये हो गया हमारा बी और ये हो गया सी। ठीक है, तो यहाँ पे जो ओ होगा हमारा ये एक कॉमन पॉइंट हो जाएगा, तो ये एक आंसर हो गया। हम बोल सकते हैं O is the common point of angle A O B. Got my point? Now अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है टू पॉइंट्स इन कॉमन। अब दो पॉइंट्स हमें कॉमन बनाने हैं। अब दो पॉइंट कैसे कॉमन होंगे? तो दो पॉइंट कॉमन बनाने के लिए जैसे सपोज मैंने एक एंगल ऐसे बनाया, ठीक है, अब दूसरा एंगल मेरा कुछ ऐसा बन जाएगा, तो एक हो जाएगा मेरा ओ, यहाँ पे हो जाएगा मेरा एक पॉइंट पी, ये हो गया मेरा क्यू, ये हो गया एस। ठीक है, तो मैं बोल सकती हूँ कि यहाँ पे मेरा एक हो जाएगा O and P is the common point, common point, O and P is the common point of किसका किसका होगा, एंगल एस ओ पी का एंड एंगल ओ पी, यहाँ पे यहाँ लिख देती हूँ मैं angle O P Q respectively. ठीक है, गॉट माय पॉइंट? मैडम क्या कहना चाह रही है? अब तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कितनी इजी है आपकी ज्योमेट्री और कितनी इंटरेस्टिंग है। ठीक है, so moving on next question, that is three points in common. अब हमको तीन पॉइंट्स कॉमन बनाने हैं, तो देखो थ्री पॉइंट्स बनाना पॉसिबल नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि such a diagram is not possible. Got my point? इस तरह का जो डायग्राम है वो पॉसिबल नहीं। अब डी क्वेश्चन में कह रहा है कि four points in common D, तो ऐसे भी डायग्राम जो हैं वो भी पॉसिबल नहीं है। Such a diagram is not possible. अब यहाँ पे बोल रहा है E one ray in common, एक रे जो है वो कॉमन होनी चाहिए। तो एक रे कॉमन बनाने के लिए मैं सबसे पहले कलर चेंज कर लेती हूँ और नेक्स्ट स्लाइड में हम, सॉरी, नेक्स्ट <coughs> यहीं पे मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, ठीक है। तो एक रे कॉमन बनाना है मुझे, कौन सा क्वेश्चन है मेरा, ई। अब ई क्वेश्चन के लिए मुझे देखो ऐसा कुछ डायग्राम मेरा बनेगा ऐसा, और यहाँ से मेरी एक रे जो होगी वो कॉमन हो जाएगी। तो ये हो जाएगा मेरा ए ओ बी और ये हो जाएगा पी। तो मैं कह सकती हूँ कि O P is common, O P जो हो जाएगी मेरी कॉमन रे हो जाएगी किसके किसके बीच में, angle B O P and angle A O P. Got my point? ठीक है, इस तरीके से ओ पी जो है वो कॉमन हो जाएगी दोनों के लिए। So that's it, thank you and thank you so much. सुन, अब आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनिए कि आ, क्लास को लीव करने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहती हूँ कि जो हमारी ज्योमेट्री है वो बहुत इंटरेस्टिंग है और एक्सरसाइज भी बहुत छोटी-छोटी है। तो मैं इस एक्सरसाइज को यहीं पे एंड करती हूँ और दूसरी एक्सरसाइज मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगी। आप लोग क्या करिए, जल्दी जल्दी से इन एक्सरसाइज को रिवाइज करिए और पढ़िए कि कैसे हैं, और अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं आपको डेफिनेटली इसका रिप्लाई दूंगी और बताऊंगी कि क्या करना है हमें आगे और क्या इनके आंसर्स हो सकते हैं। ठीक है, so that's it for the day. Thank you so much for the class. So मैं आपसे मिलती हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में 4.4 एक्सरसाइज के साथ। चलिए।